ये देखिए दोस्तों, कितनी डिलीशियस और यमी लग रही है ये सब्जी, बिल्कुल रेस्टोरेंट से आई हुई सब्जी की तरह। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मुगलई कटहल की recipe. Hello friends, welcome to sindhi rasoi. Sindhi rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। मुगलई कटहल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा किलो कटहल। मैंने बड़ा वाला कटहल यूज़ करा है जिसमें रेशे होते हैं, और कटहल को छोटे-छोटे पीसेज में काट लिया है। ज़्यादा बड़े पीसेज में आप इसे ना काटें। दो बड़े प्याज जिसे मैंने धो के छीला और कद्दूकस कर लिया। दो मीडियम साइज़ के टमाटर जिसे मैंने मिक्सी में पीस के प्यूरी बनाई है। चार बड़े चम्मच दही। दही को मैंने कुछ देर के लिए स्ट्रेनर पे रख दिया था ताकि इसका पानी निकल जाए और दही गाढ़ी हो जाए, क्योंकि हमें यहाँ पे कटहल को मैरिनेट करने के लिए दही चाहिए। अगर दही पतली होगी तो कटहल अच्छे से मैरिनेट नहीं होगा। एक बड़ा चम्मच क्रश की हुई लहसुन, एक बड़ा चम्मच कद्दूकस की हुई अदरक, एक बड़ा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच भुने जीरे का पाउडर, दो बड़े चम्मच काजू की पेस्ट। चलिए हम सब्जी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें कर लेना है कटहल को मैरिनेट। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल। इसमें मैं डाल दूंगी ये कटा हुआ कटहल। आप देख सकते हैं यहाँ पे कटहल में भरपूर रेशे हैं। इसी तरीके से आपको रेशेदार कटहल चाहिए। अगर आप छोटा कटहल लेंगे जिसमें रेशे नहीं होते हैं तो सब्जी में स्वाद नहीं आएगा। बड़ा कटहल लें और पीसेज आप छोटे-छोटे काटें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चार बड़े चम्मच गाढ़ी दही, जिसका पानी मैंने निकाल के फेंक दिया है। साथ ही मैं इसमें डालूंगी अदरक लहसुन की पेस्ट। तो आधा चम्मच मैंने यहाँ पे लहसुन डाला है और आधा चम्मच ही मैं डाल रही हूँ अदरक। और अदरक लहसुन दोनों को मैंने कूट लिया था। अब मैं इसमें डालूंगी आधा छोटा चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, और इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। फिर से ढक के रख देंगे साइड में तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट के लिए, ताकि कटहल बिल्कुल अच्छे से मैरिनेट हो जाए। बीस मिनट हो चुका है। अब कटहल यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। सारे मसाले कटहल ने एब्जॉर्ब कर लिए हैं और उसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मैंने तेल भी ऑलरेडी गर्म होने रखा है, तो अब हम करेंगे कटहल को डीप फ्राई। तेल आप देख सकते हैं बिल्कुल धुएंदार गर्म है, तो बिल्कुल अच्छे गर्म तेल में आपको कटहल को फ्राई करना है। पहले पाँच मिनट के लिए मैं इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करूंगी, फिर पाँच मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे फ्राई करूंगी। देखिए इसे अच्छे से चलाते हुए हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है।
दस मिनट तक टोटल मैंने कटहल को फ्राई किया, पाँच मिनट हाई फ्लेम पे और पाँच मिनट लो फ्लेम पे। कटहल फ्राई हो गया है तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। इसी तरीके से मैं सेकेंड बैच भी कटहल का फ्राई कर लूँगी। सारे कटहल के पीसेस मैंने वापस से ऑयल में डाल दिए हैं, जो बचे हुए थे इसे भी ऐसे फ्राई करूँगी। भी बनाते हैं तो यहाँ पे मैंने पैन में डाल दिया एक बड़ी कड़छी रिफाइंड तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म करेंगे। तेल गर्म हो चुका है, इसमें मैं डाल दूँगी एक कद्दूकस किया हुआ प्याज। और प्याज को कंटिन्यूसली चलाते हुए गोल्डन होने तक हमें पकाना है। फ्लेम मैंने कर दी है मीडियम हाई और मीडियम हाई फ्लेम पे इसे कंटिन्यूसली चलाते हुए पकाऊँगी जब तक प्याज अच्छे से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। पहले ऑयल कम लगेगा, लेकिन जैसे जैसे प्याज पकेगा ये ऑयल रिलीज़ कर देगा। ये देखिए प्याज अच्छे से गोल्डन हो चुका है। तो इसमें मैंने डाल दिया एक बड़ा चम्मच पानी ताकि प्याज जले नहीं, और फ्लेम को कर दिया है लो। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच कद्दूकस की हुई लहसुन और एक चम्मच कद्दूकस की हुई अदरक। अदरक लहसुन को आप कूट भी सकते हैं। दस सेकेंड के लिए मैंने अदरक लहसुन को भून लिया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी टोमेटो प्यूरे। जैसा कि मैंने बताया, मैंने टमाटर को घर में पीस के ही प्यूरी बनाई है। आप रेडीमेड टोमेटो प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं। इसे भी हम अच्छे से चला लेंगे। अब मैं इसमें डाल दूंगी सारे सूखे मसाले। नमक आप स्वाद के अनुसार डालें। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैंने कश्मीरी और तीखी लाल मिर्च पाउडर को मिला के लिया है हमेशा की तरह। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच भुने जीरे का पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। सारे मसाले मैंने डाल दिए हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मसाले को कवर करके हम रख देंगे लो फ्लेम पे जब तक इसमें से ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता। मसाले को कवर करके मैंने पाँच मिनट तक लो फ्लेम पे रहने दिया है। आप देख सकते हैं सारा ऑयल यहाँ पे इससे सेपरेट हो चुका है। तो अब मैं इसमें डाल दूंगी दो बड़े चम्मच काजू की पेस्ट और इसे एक बार अच्छे से चला लूँगी। इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि फिर से ग्रेवी यहाँ पे ऑयल रिलीज़ कर दे। देखिए मैंने इसे कर दिया कवर। आप देख सकते हैं वापस से ग्रेवी ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है। कवर करके मैंने इसे दो मिनट के लिए लो फ्लेम पे छोड़ा था। जितने अच्छे से ग्रेवी भुनेगी उतना ही सब्जी में स्वाद बढ़ेगा, तो इसमें भूनने में आप कंजूसी ना करें। अब मैं इसमें डालूंगी दो बड़े चम्मच दही और जिस बाउल में हमने कटहल को मैरिनेट करा था उसमें मैंने एक कप पानी डाला है और वो पानी भी यहाँ पे डाल रही हूँ क्योंकि उसमें भी काफ़ी ज़्यादा दही अभी किनारों पे लगी हुई थी।
अगर आपका बाउल बिल्कुल क्लीन हो तो आपको ये पानी अभी डालने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप दो चम्मच दही डालें, इसे अच्छे से मिलाएं और कवर करके फिर से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे छोड़ दें। जब मसाला ऑयल रिलीज़ कर दे फिर आप इसमें एक से डेढ़ कप पानी डालें। ये देखिए यहाँ पे मसाले ने ऑयल रिलीज़ कर दिया है, सारा ऑयल सरफेस पे आ चुका है। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ ये फ्राई किया हुआ कटहल। जो कटहल हमने फ्राई करके रखा था वो कटहल अब मैंने इसमें डाल दिया है। इसे भी अच्छे से मिला लूँगी और वापस से सब्जी को कवर करके रख दूंगी लो फ्लेम पे तकरीबन दस मिनट के लिए, ताकि सारा ऑयल सब्जी रिलीज़ कर दे और बिल्कुल अंदर तक कटहल मसाले को एब्जॉर्ब भी कर ले। ये देखिए दस मिनट तक मैंने इसे लो फ्लेम पे पकाया है। सारा का सारा ऑयल यहाँ पे सरफेस पे आ चुका है और कटहल का कलर भी अब चेंज हो चुका है। ग्रेवी भी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा थिक हो गई है। तो सब्जी बन के तैयार है। फ्लेम को करती हूँ ऑफ और चलिए आपको दिखाती हूँ इसे सर्व करके। ये देखिए हमारी रेस्टोरेंट स्टाइल मुगलई कटहल की सब्ज़ी बन के तैयार है। दोस्तों इसे आप सर्व करें चावल या रोटी के साथ, ये बहुत ही टेस्टी लगने वाली है। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye and thanks watching my videos.